Hello everyone, welcome to QCL. आज 7 दिसंबर है। आज की न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं। बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है कोरोना कोविड नाइन्टीन के ऊपर। सबसे पहले न्यूज़ है हमारी, कोरोना का हवाला, परीक्षार्थियों के बीच 36 वर्ग फीट का फासला। यूपी बोर्ड ने परीक्षाओं के लिए केंद्र निर्धारित निर्धारण नीति जारी की। यूपी बोर्ड परीक्षाओं को लेकर माध्यमिक शिक्षा परिषद ने तैयारियाँ तेज कर दी है। विभाग द्वारा परीक्षा केंद्रों पर मानक निर्धारित कर दिए गए हैं। इस बार केंद्रों पर कोविड 19 के प्रोटोकॉल ध्यान रखा गया है। खासकर शारीरिक दूरी का पालन कराने के लिए परीक्षा केंद्रों की संख्या भी बढ़ाई जा रही है। यूपी बोर्ड 2020 और 2021 की हाई स्कूल व इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षाओं के लिए केंद्र केंद्र निर्धारण नीति जारी कर दी गई है। अब कमरे में एक दूसरे परीक्षार्थियों के बीच में 36 वर्ग फीट मतलब 3.34 वर्ग मीटर, ठीक है, दूरी रखना अनिवार्य होगा। तो अब ये यूपी में, ये वाले यूपी बोर्ड में चालू हो गया है। धीरे धीरे करके सब जगह हो जाएगा, यही नियम लागू हो जाएगा ताकि लोग चीटिंग भी ना कर सकें और टीचर्स ज़्यादा सेक्शन होंगे तो टीचर्स भी अच्छे से नज़र रख सकेंगे बच्चों पे और प्लीज़ प्लस कोरोना का ख़तरा भी नहीं होगा। तो अब आप लोग अपनी अच्छे से तैयारियाँ करके जाएं, अच्छे से पढ़ें ताकि आप लोग चीटिंग के भरोसे ना रहे, अपनी पढ़ाई पे ही फोकस रखें। जो लोग चीटिंग के भरोसे हैं उनके लिए ये बहुत कर्री न्यूज़ आई है। हमारी अगली न्यूज़ है, भारत दुनिया के शीर्ष तीन निवेश बाजारों में शामिल हो गया है। सरकार की तरफ से किए गए आर्थिक सुधारों और आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम का असर विदेशी निवेश की आवक पर दिखने लगा है। अब चौंतीस फीसद विदेशी निवेशक भारत को निवेश के लिए शीर्ष तीन बाजारों में एक मानते हैं। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश निवेश जिन्हें एफडीआई कहते हैं, के मामले में दुनिया भर में भारत को लेकर जो माहौल बन रहा है उसके मुताबिक वर्ष 2025 तक यहाँ सालाना एफडीआई का स्तर 120 से 160 अरब डॉलर तक का हो जाएगा, जो भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का तीन से चार प्रतिशत है। उद्योग संगठन सीआईआई और ईवाईई की एफडीआई पर जारी एक सर्वे रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। अब देखते हैं, अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है, अब पता चलता है। जब उद्योग जगत बढ़ेंगे तो नौकरियां भी बढ़ेगी। चलिए हमारी अगली न्यूज़ है, श्री पीएम मोदी आज रखेंगे अपनी मेट्रो की आधारशिला।
आखिर वह दिन आ गया जिसका वर्षों से इंतज़ार था। आगरा मेट्रो की सोमवार को आधारशिला रखी जाएँगी। आगरा में अभी तक कोई मेट्रो नहीं है, अब ये आधारशिला रखी जाएँगी। और बहुत ट्रैफिक होता है आधार आगरा में, क्योंकि हमारे बहुत पास में हम जाते रहते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। ये हमारे लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी दोपहर 12 बजे आगरा मेट्रो प्रोजेक्ट का वर्चुअल माध्यम से शिलान्यास करेंगे। यहाँ पीएसी ग्राउंड में आयोजित समारोह में राज्यपाल आनंदी पटेल, ये याद रखिएगा, राज्यपाल आनंदी पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय शहरी आवास मंत्री हरदीप पुरी मौजूद रहेंगे। ठीक है, आठ हज़ार तीन सौ उनासी करोड़ रुपए की लागत वाले इस आगरा मेट्रो प्रोजेक्ट के शिलान्यास की तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। शहर में मेट्रो ट्रैक 30 किलोमीटर लंबा होगा। दिसंबर 2022 में छह स्टेशनों ताजपुरवी गेट, बसई फतेहाबाद फतेहाबाद रोड, ताजमहल, जामा मस्जिद, आगरा किला में मेट्रो का संचालन शुरू होगा। पाँच वर्ष में मेट्रो के दोनों कॉरिडोर बनकर तैयार हो जाएँगे और सिकंदरा से ताजपुरवी गेट तक का पहला कॉरिडोर 14 और आगरा कैंट से कालिंदी विहार तक दूसरा कॉरिडोर 16 किलोमीटर लंबा होगा। इतनी जानकारी काफ़ी है आप लोगों के लिए। ये आठ हज़ार तीन सौ उनासी करोड़ रुपए की लागत से बनेगा, बहुत पैसे लग रहे हैं। चलिए अब देखते हैं कितने वर्षों में काम होता है। पाँच वर्ष तो कह रहे हैं, लेकिन ज़्यादा ही लग जाते हैं। एक अच्छी न्यूज़ है, ये भी सुन लीजिए। देश की निचली अदालतों में बनेंगे वीडियो कॉन्फ्रेंस कैबिन। मतलब हमारे यहाँ जो महामारी चल रही है उसे मद्देनज़र रखते हुए कोविड नाइन्टीन के चलते वर्चुअल सुनवाई करने वाले सुप्रीम कोर्ट की इस आधुनिक परंपरा को अब देश की निचली अदालतें भी अपनाती जा रही है। इन अदालतों में ऑनलाइन सुनवाई की क्षमता बढ़ाने के लिए खास तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग केबिन बनाए जाएँगे। समूचे भारत में पच्चीस सौ छः दो हज़ार पाँच सौ छः अदालत परिसरों में वीडियो कॉन्फ्रेंस केबिन बनाने के लिए धन जारी कर दिया गया है। यह जानकारी कानून मंत्रालय के अधिकारियों ने दी है। मतलब 2506 अदालत परिसरों में बनेंगे खास तौर पर आधुनिक केबिन। सितंबर में 5.21 करोड़ व अक्टूबर में करीब अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए के रुपए किए गए जारी। अच्छा, इतने रुपए दे दिए गए हैं। ठीक है, एक और फ़िल्म, एक और सॉरी फ़िल्म कह रही हूँ, फ़िल्म से रिलेटेड ही ये एक मुद्दा है, ये भी सुन लीजिए, इसमें कुछ सीखने को ही मिलेगा। न्यूज़ है, मैं अपने मन से कुछ नहीं बताती हूँ, जो न्यूज़ में होता है वही बताती हूँ आप लोगों को। पिछले वर्ष घायल अवस्था में मिला था दो वर्ष का हो चुका एक बच्चा, एक फ़िल्म निर्देशक कर रहे हैं देखभाल। अच्छा, दो साल का एक बच्चा किसके पास रहे इस विवाद पर पैदा हो गया है, इस पर विवाद पैदा हो गया है। बच्चे को पाल रहे एक फ़िल्म निर्देशक फ़िलहाल उसे अपने पास ही रखना चाहते हैं, जबकि उसकी जैविक माँ अपना बच्चा वापस पाना चाहती है। इसी बीच एक व्यक्ति खुद को बच्चे का पिता बताते हुए सामने आया है। महिला एवं विकास विकास विभाग के एक अधिकारी के मुताबिक पिछले साल सितंबर में यह बच्चा बोरीवली में एक महिला के पास बुरी तरह चोटिल अवस्था में मिला था। बच्चे के शरीर पर काटने के निशान थे। महिला का कहना था कि बच्चा उसके हाथ से फिसल गया, जिससे उसे चोट आई। यह महिला महिला उत्तर प्रदेश में अपने दिहाड़ी मजदूर पति और बारह वर्षीय बेटों को छोड़कर मुंबई पहुँची थी। महिला को मानसिक इलाज के लिए एक एनजीओ के हवाले कर दिया गया था, जबकि बच्चे को बाल कल्याण समिति ने अपनी अभिरक्षा में रखा था। कोरोना के कारण लॉकडाउन की वजह से देखभाल में दिक्कत हुई तो इस साल मई में बच्चे को एक बॉलीवुड निदेशक के घर शिफ्ट कर दिया गया। बच्चे की पहचान उजागर नहीं हो इसलिए फ़िल्म निदेशक का नाम नहीं दिया जा रहा है। बॉलीवुड निदेशक ने हाल ही में मुंबई में बाल कल्याण समिति की बैठक में कहा कि चूँकि बच्चे की माँ की मानसिक हालत अच्छी नहीं है, लिहाजा बच्चा उन्हें दे दिया जाए। तो अब ये बहुत बड़ा मुद्दा है, तभी ये इतना हाईलाइट हुआ है। तो देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट निकलता है। जब भी आएगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, एक ज़ाहिर सी बातचीत के लिए बस, ताकि थोड़ा सा इंटरटेनमेंट भी हो और कुछ सीखने को मिले कि ऐसे कोई बच्चा मिल जाता है तो उसमें आप लोगों को क्या करना चाहिए। न्यूज़पेपर में ज़्यादातर ऐसी न्यूज़ बहुत मिलती है, खोए हुए बच्चे की। हम्म। ठीक है, एक बहुत बड़ी खबर है, आप लोग भी समझिए, ये शहद के रिकॉर्डिंग है। मैंने आपको ये बात बताई थी, मैंने कहा था इससे रिलेटेड कोई भी खबर होगी तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। तो डाबर मैरिको में मिलावटी शहद की खटास, ये है हेडलाइन, आप पूरी न्यूज़ सुनिए। शहद में कथित मिलावट का मामला सामने आने के बाद दो प्रमुख घरेलू एफएमसीजी कंपनियाँ डाबर व मैरिको में ठन गई है। पिछले दिनों दोनों कंपनियों ने विज्ञापन के माध्यम से बताया था कि उनके ब्रांड का शहद शुद्ध है। अब दोनों advertising standard council of India, अच्छे से सुनिए नाम, advertising standards council of India A S C I E में एक दूसरे के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। दोनों का दावा है कि दूसरे के ब्रांड का शहद परीक्षण में मिलावटी पाया गया है। दोनों ने एक दूसरे को कह दिया है कि उसका मिलावट है, उसका मिलावट है, जबकि विज्ञापनों में उसे असली बताया जा रहा है। मैरिको ने अक्टूबर में ही ए एस सी आई में डाबर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। कंपनी का कहना था कि डाबर विज्ञापनों के माध्यम से अपने शहद को एनएमआर परीक्षण में शुद्ध पाया गया है, शहद बत, बता रहा बता रही है, जो भ्रामक है। वही मैरिको ने अपने सफोला ब्रांड के के शहद के बारे में कहा था, मतलब मैरिको का सफोला ब्रांड है, ये आपको याद रखना है। कहा था कि वह भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण F S S A I के सभी मानदंडों मानदंडों पर खरा उतरा है। कंपनी के तीन दिसंबर को डाबर के खिलाफ एक और शिकायत दर्ज कराई। रविवार को डाबर ने कहा, मैरिको अपनी सफोला ब्रांड के शहद को शुद्ध बता रही है, जबकि न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस एनएमआर परीक्षण में वह विफल रहा है। दोनों एक दूसरे को झूठा और भ्रामक कह रहे और इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। हालाँकि ए एस सी आई ने किसी भी ब्रांड का नाम नहीं लिया है। उसने कहा है उसे पिछले कुछ माह में कुछ शहद ब्रांड्स के बारे में चार शिकायतें मिली है और वो ब्रांड्स के नाम भी ओपन नहीं कर रहे हैं ताकि हम लोग भी उसको यूज़ करना बंद कर दें। बस अब समझ में नहीं आ रहा है कौन सा शहद यूज़ करो कौन सा नहीं। एक न्यू एक न्यूज़ है विदेशी कर्ज को लेके। भारतीय कंपनियों का विदेशी कर्ज 41 प्रतिशत घटा। भारतीय कंपनियों का विदेशी बाजारों से लिया गया कर्ज अक्टूबर में पिछले वर्ष समान अवधि के मुकाबले 41 प्रतिशत घटकर 2.03 अरब डॉलर रह गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के आंकड़ों के मुताबिक घरेलू कंपनियों ने पिछले वर्ष अक्टूबर में विदेशी बाजारों से 3.41 अरब डॉलर का कर्ज चुकाया था। अक्टूबर में इस वर्ष या पिछले वर्ष रुपया मूल्य वाले ब्रांड आरडीबी या मसाला ब्रांड बांड बांड कह रही है, बॉन्ड, अच्छा ये बॉन्ड होगा, मसाला बॉन्ड से कोई रकम नहीं जुटाई गई। आरबीआई के मुताबिक इस वर्ष अक्टूबर में external commercial borrowing ECB external commercial borrowing के ज़रिए जुटाई गई राशि में 1.73 अरब डॉलर ऑटोमेटिक रूट से शेष थ्री करोड़ रुपए करोड़ डॉलर की राशि सरकार की इजाज़त के माध्यम से जुटाई गई थी। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के पुरानी ईसीबी को चुकाने को एक अरब डॉलर जुटाई गई है। इसी अवधि में बजाज फाइनेंस व लॉर्सन एंड ट्रूबो ने दस दस करोड़ रुपए जुटाए। एटीसी टायर्स, ये सब हाँ ये सब बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं। इनका कर्ज फोर्टी वन प्रतिशत घट गया है। ये विदेशी कंपनियों से कर्ज लेते रहते हैं, बाज़ारों से कर्ज लेते रहते हैं, ठीक है? तो कभी पूछ लिया जाए इन फ्यूचर। आज ज़्यादा खास न्यूज़ नहीं आई है, लेकिन फिर भी मैं सोच रही हूँ आप लोगों को कुछ अच्छी न्यूज़ मिल ही जाए। आंध्र प्रदेश में दो सौ बयानवे लोग रहस्यमय बीमारी से पीड़ित, एक की मौत। आंध्र प्रदेश के पश्चिमी गोदावरी ज़िले के इलूरू शहर में एक रहस्यमय बीमारी फैल गई है। मिर्गी के लक्षण वाली इस बीमारी से शनिवार रात से दो सौ बयानवे लोग बीमार हो चुके हैं। इनमें से एक की मौत हो गई है। हालाँकि साढ़े, सॉरी, एक सौ चालीस से अधिक लोगों को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। केंद्रीय गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री, सॉरी, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी ने आंध्र प्रदेश के मुख्य सचिव से बात कर हालात की जानकारी ली तथा केंद्र की ओर से हर संभव मदद का आश्वासन दिया। हाला, हालात को देखते हुए रविवार को स्वास्थ्य से विशेषज्ञों की एक टीम वहां भेजी गई। विशेषज्ञों की एक टीम सोमवार को पहुंचेगी। मुख्यमंत्री रेड्डी खुद भी सोमवार को इलूरू का दौरा करेंगे। अच्छा, बीमारी का नाम उजागर नहीं हुआ है। मिर्गी के दौरे पड़ रहे हैं, मिर्गी जैसे लक्षण हैं। मार्च तक, अच्छा हमारी अगली न्यूज़ है, मार्च तक पूरा होगा Tanakpur Pithoragarh all weather road. Tanakpur से पिथौरागढ़ तक बन रही ऑल वेदर रोड का ministry of road transport and highway MoRTH, इसका नाम मोर्थ कहा गया है, और भारतीय राष्ट्रीय राज राजमार्ग प्राधिकरण एन एच ए आई के मुख्य अभियंताओं ने निरीक्षण किया। मोर्थ जोन प्रथम के मुख्य अभियंता राहुल गुप्ता ने कहा है कि Tanakpur Pithoragarh all weather road सामरिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। कार्यदायी कंपनियों ने बेहतर कार्य किया है।
इतनी न्यूज़ थी और थोड़ी सी और दे दूँ कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी कि अमेरिका के पर्ल हार्बर नौसैनिक अड्डे पर हवाई हमला आज ही के दिन दूसरे विश्व युद्ध के दौरान 1941 में अमेरिका के पर्ल हार्बर नौसैनिक अड्डे पर जापान ने अचानक हवाई हमला कर दिया था। इस हमले में 2400 से ज़्यादा अमेरिकी सैनिक मारे गए थे 2400। इसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका भी विश्व युद्ध में शामिल हो गया था। तो ये आज ही के दिन 1941 में हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ चौरानवे में convention on international civil aviation के 50 साल पूरे होने पर इस दिवस को मनाने की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ छियानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने आधिकारिक घोषणा की, एयर स्पेस और हवाई सुरक्षा के नियम तय किए गए। एयर स्पेस और हवाई सुरक्षा के नियम तय किए गए आज ही के दिन उन्नीस सौ चौरानवे में। इंटरनेशनल, ये नाम बताया था मैंने, convention on इंटरने, इंटरनेशनल सिविल एविएशन, इस दिवस को मनाया जाता है आज ही के दिन। अच्छा, भारत में बिना ट्रायल फाइजर की वैक्सीन को अनुमति मुश्किल, ये कहा गया है, ये न्यूज़ आ रही है। हालाँकि रूस, ये सॉरी, मैंने आपको ब्रिटेन में कहा था कि फाइजर यूज़ हो रही है, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है ये, लेकिन भारत में मना कीजिए, अनुमति नहीं दी जा रही है फाइज़र को। अमेरिका दवा कंपनी फाइज़र ने अपना कोरोना वैक्सीन के भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए भले ही अर्जी लगाई हो, लेकिन इसके लिए इजाज़त मिलना मुश्किल है। इस, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि फाइज़र की M R A N sorry M R N A तकनीक पर आधारित नई वैक्सीन का भारत में कोई ट्रायल नहीं हुआ है। भारत के drug controller general V G Somani ने दो दिन पहले ही साफ कर दिया था कि विदेशों में ट्रायल में सफल रही वैक्सीन को भारत में आने के पहले कम से कम ब्रीज ट्रायल करना अनिवार्य होगा। ब्रिटेन और बहरीन में इमरजेंसी इस्तेमाल की इजाज़त के मिलने के बाद भारत में कोरोना वैक्सीन की इजाज़त मांगने वाली फाइजर कंपनी बन पहली कंपनी बन गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारी ने कहा है कि फाइजर की अर्जी पर डीसीजीआई के साथ नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल की अध्यक्षता में वैक्सीन को लेकर गठित उच्च स्तरीय समिति विचार करेंगी। पहले विचार करेंगे, अगर उन्हें सही लगेगा ट्रायल होगा, फिर वो अनुमति देंगे। अभी तो अनुमति नहीं मिल रही है, ठीक है, ये याद रखिएगा, भारत में नहीं मिल रही है अभी अनुमति। जब मिलेंगे तो मैं आपको बता दूँगी, ऐसी कोई न्यूज़ आएंगी तो।
अच्छा एक बड़ी न्यूज़ है। केनरा बैंक घोटाले में यूनिटेक एमडी के खिलाफ मामला दर्ज। सीबीआई ने 19 सॉरी एक सौ अट्ठानवे करोड़ के केनरा बैंक घोटाले में यूनिटेक के प्रबंध निदेशक संजय चंद्रा, पिता रमेश और भाई अजय के खिलाफ मामला दर्ज किया है। चंद्रा के खिलाफ नया केस दर्ज करने के बाद सीबीआई ने उनके ठिकानों पर छापेमारी की है। अदालत द्वारा अंतरिम जमानत दिए जाने पर संजय चंद्रा 43 मतलब तिरालीस महीने बाद शुक्रवार को तिहाड़ जेल से रिहा हुए। तिहाड़ जेल का मालूम है ना आपको, सबसे खतरनाक जेल कहा जाता है इन्हें। चिकित्सा और तिहाड़ जेल में संजय दत्त भी रहे हैं, ये भी याद रखिएगा। चिकित्सा आधार पर उन्हें जमानत मिली है। उनकी कंपनी दिल्ली पुलिस, सीबीआई और ईडी समेत कई एजेंसियों की जांच का सामना कर रही है। ये केनरा बैंक घोटाले की न्यूज़ है, मैंने आपको जो दी है। ठीक है तो आज इतना ही काफ़ी है और बहुत सी न्यूज़ है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ऐसी है। मतलब है न्यूज़ लेकिन ज़्यादा ख़ास नहीं है, जो आपकी पढ़ाई के रिलेटेड नहीं है। तो आप न, आप सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरी कोशिश को ज़्यादा प्रोत्साहित करें कि मैं और अच्छी कोशिश कर सकूँ, जितना दे सकूँ मतलब जितना होता है उतना तो डेटा आप लोगों को प्रोवाइड करती हूँ। और आपका, आप सबका आभार व्यक्त करती हूँ कि मुझे सुनने का और अपना कीमती वक्त हमें देने का। तो thanks for watching and listening.
Pause recording button. Button.